दोस्तो आज मैं आपको ऐसे जानवरों के बारे में जानकाली देने वाली हुई जिनका अस्तित्व इस दुनिया में है या नहीं किसी को नहीं पता है इस से पहले मैंने इसी वीडियो का पार्ट वन भी बनाया है अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो उपर आई बहुत से देशों में वेंपायर के अस्तित को परविश्वाश किया जाता है। वेंपायर से जुड़ी कहानिया भी मिल जाती है। तदिक करदेशों में वेंपायर को लेकर यही माना जाता है कि रात के समय अपने कब्र से बाहर आते हैं और लोगों का कुन भी जाते हैं। माना जाता है कि यदि कोई इंसान आत्मत्या करता है या किसी की लाश को कोई बिन्ली लांग लेती है तो वेंपायर बन जाता है जब कि कोई कहते है कि यदि किसी इंसान को वेंपायर काट ले या कोई बच्चा दाथ के साथ पैदा होता है तो वेंपायर बन जाता है हलाकि अलगलग देशों में वेंपायर के जनम को लेकर अलगलग धार्ण आये हैं वेंपायर की पुराने समय की बहुत सी ऐसी कहानिया हैं जिन में कहा जाता है कि वे असली थे लेकिन अभी तक इसका कोई पका प्रवाण नहीं मिला है इसलिए ये कालपनिक जीव बन कर रहे गए हैं नमबर टू वेर वुल्फ माना जाता है कि वेर वुल्फ जिसे भेडिया मानव भी कहते हैं ऐसे इंसान होते हैं जो भेडिया में बदल जाते हैं बहुत से देश हैं जहां वेर वुल्फ को असली माना जाता है और इनसे जुड़ी बहुत सी कहानिया भी मौजूद है माना जाता है कि कोई भी व्यक्ति वेर वुल्फ तब बनता है जब उसे या तो कोई श्राप हो या फिर कोई दूसरा वेर वुल्फ उसे काट ले कई देशों में ये माना जाता है कि वेयर वुल्फ मनने के बाद वेंपायर बनते हैं अगर किसी इनसान को ये लगता है कि वेयर वुल्फ है तो उसे के निकल लाइके थ्रोपी कहा जाता है बहुत से देशों में बेड़िया मानव से जुड़ी बहुत प्राचीन कहानिया मौजूद है लेकिन पक्ता सबूत आस तर नहीं मिल पाया यही कारण है कि ये भी एक कालपनिक जीव भी माने गए है मरमेड जिसे जलपरिया भी कहा जाता है ऐसी समुद्री जीव है जिनका उपर का शरीर इंसानों का और नीचे का शरीर मचलियों का होता है और इनके पास कुछ शक्तियां भी होती है बहुत से देशों में पुरानिक कत्वाओं में जलपरियों का जिक्र मिलता है कहा जाता है कि जलपरियों को गाना बहुत पसंद है इसलिए वे कभी समुद्र में गाते हुए दिखाई देती है जलपरियों की उम्र बहुत लंबी होती है लेकिन इंसानों की तरह इन्में आत्मा नहीं होती बहुत से कथाओं में जलपरियों और इंसानों के प्यार और शादी की बात भी बताई गई है कहा जाता है कि कुछ जलपरी आच्छी होती है तो कुछ बुरी आज के समय में भी बहुत से लोगों द्वारा समुद्रों में जलपरियों को देखे जाने का दावा किया है तो कैसे लगे आपको यह जानवर क्या आप भी जानवरों के उपर विश्वाश करते हैं, मुझे कमेंट करकी जरूर बताएं, थैंस वर वाचिंग